हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। एक ऐसा शिव मंदिर जहां पर शिवलिंग पर चढ़ाई जाती है झाड़ू। भगवान शिव जी पर बेलपत्र और धतूरे का चढ़ावा तो आपने सुना ही होगा, लेकिन uttar pradesh के एक शिव मंदिर में भक्त उनकी आराधना झाड़ू चढ़ाकर करते हैं। मुरादाबाद जिले के बिहाजोई गांव के प्राचीन शिव मंदिर में श्रद्धालु अपने त्वचा संबंधी रोग से छुटकारा पाने और मनोकामना पूर्ण करने के लिए झाड़ू चढ़ाते हैं। इस मंदिर में दर्शन के लिए भारी संख्या में भक्त सिर्फ मुरादाबाद जिले से ही नहीं बल्कि आसपास के जिलों और दूसरे प्रांतों से भी आते हैं। मंदिर के पुजारी का कहना है कि यह मंदिर 150 वर्ष पुराना है। इसमें झाड़ू चढ़ाने की रस्म प्राचीन काल से चली आ रही है। इस शिव मंदिर में कोई मूर्ति नहीं है बल्कि एक शिवलिंग है जिस पर श्रद्धालु झाड़ू अर्पित करते हैं। वैसे तो प्रतिदिन ही यहाँ भीड़ रहती है, लेकिन सोमवार को श्रद्धालु हजारों की संख्या में आते हैं। मान्यता है कि इस मंदिर की चमत्कारी शक्तियों से त्वचा के रोग से मुक्ति मिल जाती है। इस धारणा के पीछे एक दिलचस्प कहानी है। इस गांव में भिखारीदास नाम का एक व्यापारी रहता था जो गांव का सबसे धनी व्यक्ति था। एक दिन वह गांव के एक वैद्य से उपचार कराने जा रहा था कि रास्ते में उसे प्यास लगी, तभी उसे एक आश्रम दिखाई पड़ा। जैसे ही वह आश्रम के अंदर गया, दुर्घटनावश आश्रम के महंत के झाड़ू से उसके शरीर का स्पर्श हो गया। झाड़ू के स्पर्श से भिखारीदास का दर्द व रोग ठीक हो गया। जब भिखारीदास ने महंत से इस चमत्कार के बारे में पूछा तो उसने कहा वह भगवान शिव का प्रबल भक्त है और यह चमत्कार उन्हीं के आशीर्वाद से हुआ है। भिखारीदास ने महंत से कहा कि वह सोने की अशर्फियों से भरी थैली पुरस्कार स्वरूप ले ले, लेकिन महंत ने कहा कि अगर कुछ लौटाना चाहते हैं तो आश्रम के स्थान पर शिव मंदिर का निर्माण करवा दें। कुछ समय बाद भिखारीदास ने वहां शिव मंदिर का निर्माण करा दिया। धीरे धीरे यह मान्यता हो गई कि इस मंदिर में दर्शन कर झाड़ू चढ़ाने से त्वचा के रोग से मुक्ति मिल जाती है। इस मंदिर में ज़्यादातर लोग त्वचा संबंधित रोग से छुटकारा पाने के लिए आते हैं, लेकिन संतान प्राप्ति व दूसरे तरह के समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए भी श्रद्धालु भारी मात्रा में मंदिर में शिवलिंग पर झाड़ू चढ़ाते हैं।